Hello students, welcome to MOS classes, आज हम 7th class Math and CRT के chapter number 2 की exercise 2.5 के question number 4 के first, second और third part को sold करेंगे 4th question में हमसे कहा गया students, express in kg, इस question में जो values हमें gram में given हैं, हमें उनको kg यानि kilogram में change करके दिखाना है तो first part में हमें दिया गया है 200 gram और हमें इस 200 gram को kg यानि कि किलो ग्राम में change करके दिखाना है हम जानते हैं students की 1000 gram is equal to होता है 1 kg, यानि 1000 gram में 1 kg होता है तो अगर 1000 gram में 1 kg हुआ, तो 1 gram में कितना kg होगा, 1 gram is equal to, यह वाला 1000 यहाँ 1 के अपोन में आ जाएगा यानि कि 1 gram is equal to 1 upon 1000 kg, तो अगर 1 gram में 1 upon 1000 kg होता है, तो 200 gram में कितना kg होगा तो याद रखेगा students के जब भी आपको gram को change करना हो kg में, तो जितने gram को आपने change करना है kg में, 1 upon 1000 को उस नंबर से multiply कर दीजिए जैसे यहाँ पर हमें 200 gram को kg में change करना है, तो हमने लिखा 200 gram is equal to 1 upon 1000, multiply by 200 और यह kg में convert हो जाएगा अब यहाँ पर numerator में 1 है, यहाँ numerator में 200 है, तो 200 multiply by 1 200 होता है, तो यहाँ numerator में 200 और यहाँ denominator में 1000 है, यहाँ denominator में कुछ नहीं है, मतलब 1 है तो 1000 multiply by 1 1000 होता है, तो यहाँ denominator में 1000 आ गया, तो 200 gram is equal to 200 upon 1000 kg आ गया है, अब हम इस 200 को इस 1000 से divide करेंगे students, देखिए यह दो 0 और यह दो 0 आपस में कर जाएंगी, तो numerator में क्या बचा 2 और denominator में क्या बचा 10, यानि कि 200 gram is equal to क्या आ गया है, 2 upon 10 kg, अब हम इस 2 को इस 10 से divide करेंगे, अब देखिए students, यहाँ पर denominator में 1 0 है, तो हम यह 0 remove करेंगे, और check करेंगे कि numerator में decimal कहा पर है, देखिए numerator में 2 लिखा हुआ है, तो यहाँ कही decimal नहीं है, तो इसका मतलब यह decimal यहाँ पर last में होगा, तो जब हम denominator से 1 0 होताएंगे, तो यह जो decimal यहाँ पर है, यह एक digit left की तरफ shift हो जाएगा, तो यहाँ पर देखिए students, यह 2 तो as it is आगया, और जो यह decimal यहाँ पर था, वो यहाँ से 1 digit cross करके यहाँ पर आगया, यानि के 2 के left में, और इस decimal के left में हम यहाँ पर यह 0 लिख देंगे, हाला कि इस 0 की कोई importance नहीं ह होती है, यह सिर्फ एक रिखने का तरीका है, तो 200 gram is equal to आगया है, 0.2 kg, यानि के 0.2 kg, तो इस तरह से हमने 200 gram को kg में change करके दिखा दिया है, अब हम second part करेंगे, second part में हमें दिया गया है 3470 gram, तो हमें 3470 gram को change करके दिखाना है, kg में, हम जानते हैं students की 1000 gram is equal to होता है 1 kg, तो अगर 1000 gram में 1 kg होता है, तो 1 gram, यानि 1 gram में कितना kg होगा, 1 gram is equal to यह वाला 1000, यहाँ 1 के अपॉन में आ जाएगा, यानि के 1 gram is equal to 1 upon 1000 kg, तो अगर 1 gram में 1 upon 1000 kg होता है, तो 3470 gram में कितना kg होगा, तो याद रखिएगा students कि जब भी आप gram को change करेंगे kilogram में तो जितने gram को आप change करना चाते हैं kilogram में one upon one thousand को उस number से आप multiply कर देंगे तो यहाँ पर हमें three thousand four hundred seventy gram को change करना है kilogram में तो यहाँ पर हमने लिखा three thousand four hundred seventy gram is equal to one upon one thousand multiply by three thousand four hundred seventy और यह change हो जाएगा kilogram में अब यहाँ numerator में one है और यहाँ numerator में three thousand four hundred seventy है तो जब हम three thousand four hundred seventy को multiply करेंगे one से तो यहाँ numerator में आजाएगा three thousand four hundred seventy यहाँ denominator में one thousand है और यहाँ denominator में कुछ नहीं दिख रा मतलब one है तो जब हम one thousand को multiply करेंगे 1 से तो यहाँ denominator में आ जाएगा 1000 तो 3470 gram is equal to आ गया है 3470 upon 1000 kg अब हम इस 3470 को divide करेंगे 1000 से अब ध्यान दीजे students के नीचे denominator में देखिए यहाँ 30 हैं अगर हम यह 30 हटाते हैं तो उसके बाद हम चेक करेंगे कि numerator में decimal कहा पर है तो यहाँ पर कही decimal नहीं देख रहा इसका मतलब decimal यहाँ last में होगा तो अगर denominator से हमने 30 हटाई तो यहाँ पर जो यह decimal है यहाँ से 3 digit left की तरफ shift हो जाएगा तो देखिए यह 3470 हमने यहाँ पर as it is रिखा 3470 decimal यहाँ last में था और हमने नीचे से 30 हटाई तो decimal यहाँ से 3 digit cross करके यहाँ आ जाएगा देखिए एक digit cross किया फिर दूसरा digit फिर तीसरा digit और इन 3 digits को cross करके decimal यहाँ आ गया तो 3470 gram is equal to आ गया है 3.470 kg तो इस तरीके से हमने 3470 gram को kg यानि kg में change करके दिखा दिया है अब हम third part करेंगे third part में हमें दिया गया है 4 kg 8 gram अब देखिए students यह वाला part तो already kg में यानि kg में है लेकिन यह वाला part ग्राम में है तो पहले हम इस part को kg में change करेंगे और जब यह kg में change हो जाएगा तो इसको add कर देंगे 4 kg के साथ तो सबसे पहले हम इस 8 gram को change करेंगे kg में हम जानते हैं students की 1000 gram is equal to होता है 1 kg यानि 1 kg अगर 1000 gram में 1 kg होता है तो 1 gram में कितना kg होगा तो 1 gram is equal to यह वाला 1000 यहाँ 1 के अपॉन में आ जाएगा तो हमने यहाँ पर लिखा है 1 gram is equal to 1 upon 1000 kg तो अगर 1 gram में 1 upon 1000 kg होता है तो 8 gram में कितना kg होगा याद रखेगा students कि जब भी आप gram को kg में change करेंगे तो जितने gram को आपने kg में change करना है 1 upon 1000 के साथ उस नंबर को multiply कर दीजिए तो क्योंकि यहाँ पर हमें 8 gram को kg में change करना है तो हमने लिखा 8 gram is equal to 1 upon 1000 multiply by 8 और अब यह kg में change हो जाएगा अब यहाँ numerator में 1 है यहाँ numerator में 8 है तो 8 multiply by 1 8 होता है तो यहाँ numerator में 8 आ गया यहाँ denominator में 1000 है यहाँ denominator में कुछ नहीं दिख रहा मतलब 1 है तो 1000 into 1 1000 होता है तो यहाँ denominator में 1000 आ गया तो 8 gram is equal to आ गया है 8 upon 1000 kg अब हम 8 को डिवाइट करेंगे 1000 से अब देखे students यहाँ पर denominator में 30 हैं हम सबसे परदे तो यह 30 यहाँ से हटाएंगे और check करेंगे कि numerator में decimal कहाँ पर numerator में तो 8 है तो जब यहाँ कही decimal ने दिखे तो समझ जब यह decimal यहाँ end में है तो जब हमने denominator से 30 हटाई तो यह जो decimal यहाँ पर है यह यहाँ से 3 डिजिट left की तरफ shift हो जाएगा तो यह एक तो अपनी जगा पर है वो decimal यहाँ end में था तो जब हमें decimal को 3 डिजिट left की तरफ shift करना है तो देखे पहले इसने 8 को cross किया उसके आगे तो कोई digit नहीं थी तो हमने यहाँ पर 2 0 डगा दी देखे पहले इसने 8 को cross किया फिर इस 0 को और फिर इस 0 को तो एक digit cross होई दूसरी digit cross होई तीसरी digit cross होई और decimal यहाँ पर आ गया और decimal के left में हम यह 0 डगा देंगे तो 8 gram is equal to आ गया है 0.008 kg तो इस तरह से हमने 8 gram को kg यानि kg में change कर दिया है अब हमारा main question तो यह था students के हमें 4 kg 8 gram को पूरी तरह से kg में convert करके दिखाना था तो हमने लिखा 4 kg 8 gram is equal to 4 kg तो as it is आ गया और उसमें हमने add कर दिया 8 gram को kg में convert करके जो answer आया था उससे तो 8 gram को जब हमने kg में convert किया था तो हमें मिला था 0.008 kg तो अब हम 4 kg और 0.008 kg को आपस में add कर देंगे क्योंकि अब यह दोनों ही kg में आ चुके है तो सबसे पहले हमने इस 4 को यहाँ पर लिख दिया है 4.000 याद रखेगा students 4.000 और 4 एक ही बात है अगर आप किसी number के आगे decimal लगाए और उसके आगे कितने भी 0 लगादे तो इससे उस number की value पर कोई फरक नहीं पड़ता और उसमें हमें add करना है 0.008 को तो यह वाला decimal इस decimal के नीचे आएगा decimal के left में 0 है decimal के left में 0 आ गई decimal के right में 008 है तो decimal के right में हमने लिखा 008 अब हम इन दोनों को add कर देंगे अब देखिए 8 प्लस 0 8 होता है तो यहाँ पर 8 आ गया 0 प्लस 0 यहाँ पर 0 आ गया 0 प्लस 0 यह भी 0 आ गया decimal यहाँ पर as it is आया 4 प्लस 0 4 होता है तो यहाँ पर 4 आ गया तो हमें finally मिल गया है 4.008 तो 4 kg 8 gram is equal to आ गया है 4.008 kg तो इस तरह से हमने 4 kg 8 gram को पूरी तरह से kg यानि के kg में change करके दिखा दिया है I hope students आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो इससे like, share and subscribe कीजिए Thank you